नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हिमांशु छाबड़ा और आप देख रहे हैं Ajayastromoneyguru, इंडिया का first global digital business channel जो आपको कराता है हर लैंग्वेज में हर खबर से अपडेट। बाजार से जुड़ी हर खबर आपको मिलती है समय पर। वीडियो को पूरा देखने से पहले हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन पर टैप कीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना हो। बात करेंगे तुअर दाल की। दिसंबर में तुअर दाल के इंपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी। ncdex पर करीब दो प्रतिशत चढ़ा जीरे का भाव। सरकार के ड्यूटी फ्री इंपोर्ट को मंजूरी देने का असर दालों की इंपोर्ट पर पड़ रहा है। जानकारों की राय है कि मार्च तक इंपोर्ट और बढ़ेगा। देश में तुअर दाल के इंपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी देखने को मिली है। दिसंबर में तुअर दाल के इंपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी देखने को मिल चुकी है। सरकार के ड्यूटी फ्री इंपोर्ट को मंजूरी देने का असर दालों की इंपोर्ट पर पड़ रहा है। जानकारों की राय है कि मार्च तक इंपोर्ट और बढ़ेगा। इकतीस दिसंबर 2021 तक 5 लाख टन से ज्यादा दाल इंपोर्ट हुआ है। वहीं जानकारों का कहना है कि मार्च 2022 तक दालों का इंपोर्ट 6.5 लाख टन तक पहुंच सकता है। इंपोर्ट बढ़ने से बाजार में तुअर की कीमतें स्थिर रहेगी। खरीफ की फसल आने से कीमतों में गिरावट की उम्मीद है। बता दें कि भारत 10 से 12 प्रतिशत मांग पूरी करने के लिए तुअर का इंपोर्ट करता है। इसी के साथ ही आपको बता दें, ये थी कुछ खास रिपोर्ट दिसंबर में तुअर दाल की। आपको बता दें, तुअर दाल के इंपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी है। ncdex पर करीब दो प्रतिशत जीरे का भाव चढ़ा है। दालों की इंपोर्ट बढ़ने की वजह पर नजर डालें तो दिसंबर में दालों का इंपोर्ट ड्यूटी फ्री हुआ। महंगाई पर काबू पाने के लिए सरकार ने इंपोर्ट ड्यूटी फ्री की है। सरकार ने तुअर, उड़द, मूंग दालों के इंपोर्ट को फ्री ट्रेड पॉलिसी में डाला है। इन दालों पर ड्यूटी फ्री इंपोर्ट 30 जून 2022 तक लागू रहेगा। बता दें आपको 2016 में दो सौ रुपये प्रति किलो तुअर दाल का भाव हुआ था। 2016 में भारत ने मोजाम्बिक के तुअर दाल के इंपोर्ट के लिए करार किया था। मोजाम्बिक से हर साल दो लाख टन तुअर के इंपोर्ट का करार किया था। सितंबर 2021 के मोजाम्बिक से करार को पाँच साल और बढ़ाया है। भारत ने मलावी और म्यांमार के साथ 2025 तक के लिए करार किया है। मलावी और म्यांमार से तुअर दाल के इंपोर्ट के लिए करार किया गया है। मलावी से पचास हजार टन सालाना तुअर इंपोर्ट का करार किया। वहीं म्यांमार से सालाना एक लाख टन तुअर इंपोर्ट का करार किया। इस बीच दूसरी agricommodity पर नजर डालें तो ncdex पर जीरे का भाव करीब एक दशमलव पिचहत्तर परसेंट चढ़ा है। बुआई कम होने के अनुमान से कीमतों में उछाल आया है। एक हफ्ते में छह फीसदी से ज्यादा जीरे के दाम बढ़े हैं। वहीं ncdex पर मक्का तेजी में आया है। इसकी कीमतों में करीब एक दशमलव पचास परसेंट का उछाल आया है। सप्लाई कम और मांग बढ़ने से कीमतों में तेजी आई है।
और इसी के साथ ही आपको बता दें कि जिस तरह से अब सप्लाई कम हुई है और मांग बढ़ने लगी है तो कीमतों में तेज़ी आनी ही थी। और इसी के साथ ही पहले भी हमने काफ़ी कमोडिटी में देखी है ये चीज़, जहां सप्लाई कम हुई है लेकिन मांग जो है वो आए दिन बढ़ती रही है, जिसकी वजह से हर कीमत में तेज़ी आई है, हर दिन नई कीमत निकली है। एक रिपोर्ट आपको इंदौर से पेश करते हैं। दालों में मिलों के साथ उपभोक्ता मांग अच्छी बनने लगी है। लॉकडाउन की शंका में भी स्टॉक की प्रवृत्ति दिख रही है। तुअर के प्रभाव से अन्य दलहन भी तेजी की ओर जा रहे हैं। दरअसल तुअर में उत्पादन कम होने की आशंका और मिलों की मांग बढ़ने के कारण घरेलू एवं आयातित तुअर की कीमतों में एक तरफा तेजी की स्थिति बनी हुई है। और आपको बता दें, यही अगर हम छः जनवरी की बात करें, रिपोर्ट आपको छः जनवरी की बता रहे हैं, यानी कि वीरवार की, बीते वीरवार की, तो आपको बता दें उससे पिछले तीन दिन में तुअर के दाम करीब चार सौ रुपये क्विंटल तक उछल गए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन पर टैप कीजिए ताकि नोटिफिकेशन कोई मिस ना हो। नोटिफिकेशन आपको मिलेगी हर न्यूज़ की, जिससे आप अपडेट रहेंगे कि कमोडिटी में कहाँ उछाल है, कहाँ गिरावट है। नीचे दिए गए नंबर्स पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, पेड सर्विसेज ले सकते हैं। पेड सर्विसेज में आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, ये आपको कॉल करके ही पता लगेगा। एक बार कॉल कीजिए और अपनी शेयर मार्केट में अच्छी पकड़ बनाइए। देखते रहिए हमारा ये चैनल Ajayastromoneyguru.